हालो दस्तों, आज मैं एक नए रेसिपी लिखे आई हूँ, आज हम बनानी जारे बैसन की बरफी, बहुत ही छटपर्ट बनते हैं, और इतनी टेस्टी घर पे बना सकते हैं, फ्रेश फ्रेश, लड़्डू हो, बरफी हो, मिठाई हो, सबी घर पे बना के स्टोर कर लेंगे, ह मैं यहाँ पर डाल दूँगे देसी घी, दो चमस में घी डाल दूँगे यहाँ पर, घी को थोरी से मेल्ट होने देंगे इस तरह से, गैस का फ्लेम को बिलकुल लोर रखने होंगे, और मैंने यहाँ पर 250 ग्राम बेसन लिया है, अच्छे सी छान के लिया है बेसन को, आप म इस तरह से भूनती रहनी चाहिए, आपको बिलकुल यहाँ से नहीं हिलने होंगे, इसको चलाती रहनी होंगे, नहीं तो कहें पि जलना जाए, जलने से आपको फ्लेमर अच्छे नहीं आएंगे, इसी तरह से भूनते हुए हमें यहाँ पर अभी टाइम हो गया है, तीन-च जमस घी डाल दिया है और इसी तरह से मिक्स करते हुए भूंते रहेंगे अभी हो गया है पांच मिनेट देखिए आपको टोटल ली हमारी आर्ट मिनेट हो गई है और इतनी दानेदार फुली हुई से है बैसन अभी इसको हम प्लेट पर सिफ्ट कर देंगे यह देखिए और कड़े पर हम यहां पर घी डालेंगे मैंने यहां पर 1.5 घी डाली हुई है इसको अच्छी से में ब्ल्ट होने देंगे यह गेसका फलेम को बिल्कुल लो रखेंगे घी को इस तरह से मैल्ट होनी के बात में मैं यहाँ पर गुर्ण यूस कर रही हूँ क्योंकि हेल्दी बनानी है हमें यहाँ यह देख सकते हैं मैं हम इस तारह से गुड़ लिया है इसी टाइप का गुड़ को मैंने यहाँ पर छोटी-चोटी कार्ट करके लिया है, जल्दी मेल्ट होनी के लिए हमिए इसको बनानी के लिए वरफी बनानी के लिए हमें कोई चासनी नहीं बनानी है और इतने कम चीजों में बन अब इसी तरह से चलाती हुए हमें इसको मेल्ट करने होंगे घी में यहाँ पर बिल्कुल पानी यूस नहीं होंगे आपको घी कम ज्यादा लग रहे तो आप एड़ भी कर सकते हैं और इसी तरह से मेल्ट होने तक हमें गुड़ को पकानी होंगे और मैंने यहाँ पर थोरी सी खुश्बू अच्छी आनी के लिए एलाइची पाउडर लिया है और इसको भी यहाँ पर डालके मिक्स कर लेंगे आपको गूर ज्यादा टाइम तक नहीं पकानी होंगे नई दू टाइट हो जाते हैं तो हमें सिर्फ इसको यहाँ पर मेल्ट होने तक ही पकाएंगे यह दिख सकते हैं आप अच्छी से मेल्ट हो गई है इसी तरह से हमें इसको मेल्ट होने तक पका लेंगे उसकी बात में गेस का फ्लेम को ओफ कर देंगे अभी गेस का फ्लेम को ओफ कर दिया है और मैं यहाँ पर डाल दूंगी बैसन जो फ्राइ करके रखी हुई थी इसको यहाँ पर डालने के बाद मिक्स कर लेंगे और ना भूलना कि बैसन यह फ्राइ किया हुआ डालने के टाइम में गेस का फ्लेम ओफ कर देनी है नहीं तो ये टाइट बन जाएंगे और इसी तरह से इसको मिक्स करते हुए हमें तयार करने होंगे जितने ठंडे होंगे इतने ये टाइट बनते जाएंगे तो हमें इस तरह से मिक्स करते हुए थोरी से पैन से चिपकना ना जाए तब तक हम इसको पैन में ही रखके इस तरह से मिक्स करते रहने होंगे यह दिखे कड़े में चिपका नहीं है अभी मैंने एक प्लेट लिया है इसमें घी थोरी से लगा के ब्रॉश कर दिया है आपका पास में ट्रे हो तो वह भी ले सकते है अभी हम कड़े से निकल के यहाँ पर डाल देंगे और इस तरह से अच्छी से सेट कर लेते है आपकी पास कटोड़ी हो तो उसी से भी सेफ कर सकते है यह दिखें जितनी घी डाली हुई थी वो सब उपर आ गया है अभी गरम है तो हमें इस तरह से सेट कर सकते है शाइनिंग भी आएंगे बरफी में इस तरह से घी उपर आने से अभी मैं यहाँ पर ड्राइफ्रू डाल रही हूँ मैंने यहाँ पर बदम लिया है इसको थोड़ी से चौप करके लिया है और मैं यहाँ पर पीस्ता बदम भी एट कर रही हूँ अच्छे लगेंगे खानी में इस तरह से सब डालने के बाद फिर उपर से थोड़ी से दाबा देंगी इस तरह से ये दिखे ये गिरेंगे नहीं इस तरह से दाबा के तायर कर लेते हैं उसके बाद अच्छी से इसको कट करके रेडी कर लेंगे अभी गरम है तो हमें काटने में बहुत ही आसन होंगे और हमें इस तरह से कट करके इसको व हुई है आप पीसेस बड़ी छोटी रख सकते हैं मैं बॉक्स शेप में काट कर रही हूँ अब इसे बहुत ही अच्छ लग रहे हैं खुश्बी भी बहुत बढ़ी हा आ रहे हैं आपको मैं दिखा रही हूँ एक देख सकते हैं आप कितनी प्यारी लग रही है देखनी में भी और खानी में भी बहुत ही टेस्टी लगेंगे जिसने भी मेरा ये वीडियो पे सस्क्राइब किया है लाइक किया है उसके लिए बहुत बहुत दिल से धनेवाद और जो जिसने नहीं किया है प्लीज सस्क्राइब कर दीजेगा और फ्रेंज की साथ में मेरा वीडियो शेयर कर दीजेगा इसी तरह से नई नई वीडियो में लेके आती रहूंगे आपका प्यार आपका सपोर्ट हमेशा इसी तरह से बनाई रखेगा आप देख सकते हो इतने अच्छी सी पीसिस निकल रही है यह दिखे बहुत ही आसन है यह रेसिपी बनानी के लिए आप पी एक बर ज़रूर ट्राइ कीजिगा और अच्छे लगे तो प्लीज कॉमेंट करना ना भूलेगा इतने कम चीजों में इतनी सहरा बरफी बन के तयर हो जाता है आप मार्केट में यह खरितनी जाओ तो आपको 250-300 पढ़ेंगे लेकिन हमें घर पे बनानी में जादा से जादा 100 रूपिस में इतनी सारे बरफी बन के तयर हो गया है आपको यह अच्छे लगी तो प्लीज लाइक करना ना भूले फिर नई वीडियो की साथ आओंगी तब तक के लिए बाबाई